दोस्तों नमस्कार। हमने पिछले वीडियो में आपको घी जैसा एक सूखा चारा बताया था और उसी वीडियो पर मैंने बहुत सारे कमेंट देखे कि हम अपनी बकरियों को डालडा घी खिला सकते हैं या नहीं खिला सकते, कब खिलाना चाहिए कब नहीं खिलाना चाहिए, कब फ़ायदा कब नुकसान, कितना देना चाहिए, ये सारी की सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूं। आज का ये वीडियो पूरा देखने के बाद डालडा घी बकरियों के लिए कब सही कब गलत आप कंप्लीटली पहचान लेंगे। देखिए, जब भी किसी भी बकरी को डालडा घी दिया जाता है तो डालडा घी देने से अचानक से उसमें फैट की मात्रा बढ़ जाती है और हमें लगता है कि उसकी ग्रोथ जो है वो शानदार हुई है। ये काम कौन करते हैं? जिनको इंस्टेंट ग्रोथ चाहिए, यानी एकदम से जिनको ग्रोथ चाहिए वो 25 ml जो डालडा घी है 25 ग्राम के लिए, जब सॉलिड होता है तो ग्राम में, लिक्विड होता है तो ml में घी को दोनों में मापा जाता है। तो 25 ml घी जो है वो पर डे दे करके और तगड़ा बकरा तैयार करना, बकरी तैयार करना कर लेते हैं और जस्ट उसे बेचना होता है। अब जब तुरंत बेचना होता है ऐसी कंडीशन में तो ये फॉर्मूला चल जाता है, कोई बात नहीं। लेकिन अगर किसी बकरी को आप अपने फार्म पर लंबा रख रहे हैं, वो एक साल तक आपके यहाँ रहेगी, दो साल तक रहेगी या ज़्यादा भी रह सकती है, तो ऐसी बकरी को अगर आपने घी खिलाना शुरू कर दिया तो भाई बहुत बड़ा नुकसान उसका कर रहे हैं। ये जो घी है वो उसके रूमन को खराब कर देगा, रूमिनल माइक्रोफ्लोरा को धीरे धीरे करके इस तरीके से मारेगा, यानी मैं इसे स्लो पॉइजन की संज्ञा दे सकता हूं। इतना खराब रूमन में जो पेपलीज होती है उन रूमन पेपलीज को डिस्चार्ज कर देगा, उनकी जो एक्टिविटी है उनको कम कर देगा। तो भाई जब रूमिनल माइक्रोफ्लोरा ही बराबर काम नहीं करेंगे तो आप कैसे कह सकते हैं कि उसका पाचन सही रहेगा? उसका पाचन बिगड़ जाएगा और धीरे धीरे करके जब पाचन बिगड़े बिगड़ेगा, रूमिनल माइक्रोफ्लोरा कम होंगे, तो आपको पता है माइक्रोफ्लोरा कितने विटामिन्स मिनरल्स का संश्लेषण करते हैं, वो सब रुक जाएगा। और उनमें प्रमुख होता है विटामिन बी, और विटामिन बी का जब संश्लेषण रुकेगा ना भाई, तो शरीर की नसें कमजोर होनी शुरू हो जाएगी, धीरे धीरे वीकनेस आनी शुरू हो जाएगी और आगामी जो परिणाम है घी खिलाने का बहुत ही खतरनाक मिलने वाला है। तो जिस बकरी को आप अपने फार्म पे रखना चाहते हैं उसे कभी भी घी मत खिलाइए। जिसे आप 15-20 दिन में खटाक से थोड़ा सा तगड़ा करके बेच देना चाहते हैं, यानी जो कोई भी काम में जाएगी, तो उसको कई लोग घी खिलाते हैं। हालांकि मेरा तो ये मानना है कि पशु के स्वास्थ्य के साथ कभी भी खिलवाड़ नहीं करना चाहिए और कभी भी अपने स्वार्थ के लिए उसको घी खिला करके खराब नहीं करना चाहिए। लेकिन फिर भी अल्प लाभ के लिए कई लोग करते हैं तो भाई करते हैं, उन्हें कौन समझा सकता है। फायदे के लिए पशुपालन किया जाता है तो फायदे के लिए जब वो कहते हैं सर फायदे के लिए ही कर रहे हैं तो फायदे के लिए ही करेंगे।
तो भाई वो तो खिलाएंगे। बाकी आपको ध्यान रखना है कि घी जो है वो जिस बकरी को लंबा रख रहे हैं उसे कभी नहीं खिलाएंगे, स्लो पॉइजन का काम करता है डालडा घी, विशेष ध्यान रखना। और बाकी जिनको बेचना होता है वो तो देखिए खिलाते ही हैं। तो दोनों पहलुओं पर मैंने आपको बात कही। अगर मेरी बात की आपकी सहमति है या नहीं है मुझे कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा। इसके अलावा डालडा घी और आप कहाँ कहाँ देते हैं वो भी मुझे बताइएगा, ताकि एक एक पॉइंट को पकड़ा जा सके और विवेचन किया जा सके।